जय हिंद साथियों, स्वागत है आपको हमारे चैनल Pcs Darpan पे। देख रहे हैं दोस्तों Gyan Bindu GS Academy का, जैसे कि सेट प्रैक्टिस नंबर आज जो है वो दो नंबर हम कराने वाले हैं। जैसे दोस्तों इससे पहले मैंने एक नंबर करा दिया है जनरल स्टडीज जो स्पेशल टेस्ट है डेली वाइज पे जो लाता हूँ मैं, ठीक है। तो आज जो है वो सेकंड टेस्ट है दोस्तों। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि नेक्स्ट राउंड वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचेगी। यदि सेट नंबर वन नहीं देखे तो वो जरूर देखिए, अति महत्वपूर्ण है दोस्तों। टोटल हंड्रेड आपको क्वेश्चन मिलेंगे जीके जीएस का, अति महत्वपूर्ण है यह सेट प्रैक्टिस। तो देखिए आज हम लोग जो ये रोशन आंसर के द्वारा सेट किया गया Bihar Police का ये सेट प्रैक्टिस हम लोग करने वाले हैं, लगाने वाले हैं। और बताइएगा अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में क्या हुआ। चलिए हम लोग बना के देखते हैं स्कोर क्या रहता है, बताइएगा जरूर। चलिए आइए हम लोग बनाते हैं। देखो जिसमें पहला क्वेश्चन आता है आपका क्या, पहला क्वेश्चन है, हम इतिहास से यही सीखते हैं कि आदमी इतिहास से कुछ भी नहीं सीखता, यह कथन किनका है बताना है आपको। यह कथन किनका है बताइए। तो यह कथन जो है किनका है, हिगले का है। किनका है, हिगले, ऑप्शन ए होगा। अब बताओ नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसे मानव माता, मदर ऑफ मैन कहा जाता है, किनको कहा जाता है बताइए। आंसर आपके सामने है, बताइए, ऑप्शन आपके सामने है। तो आंसर बनेगा लूसी को कहते हैं। किसको, लूसी को कहा जाता है मानव माता, मदर ऑफ मैन। अगला बताइए, पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म प्रमुखतः था, बताइए कैसा था, आंसर बताइए क्या होगा। तो प्रकृति पूजा और यज्ञ था। क्या था, प्रकृति पूजा और यज्ञ था, प्रकृति पूजा और यज्ञ। अगला बताइए क्वेश्चन, प्रसिद्ध जो चोल शासक राज राजा प्रथम का मूल नाम क्या था, आपको बताना है, बताइए उनका नाम क्या था। चोल शासक थे राज राजा प्रथम, आंसर क्या होगा, तो अरिमोलवीरम। क्या नाम था उनका, अरि मोलीवर, मोलीवर्मन, आंसर ए बनेगा आपका। अगला बताइए, महमूद गजनवी के आक्रमण के परिणाम स्वरूप कौन सा शहर जो है फारसी संस्कृत का केंद्र बन गया था, कौन बना गया था बताइए। फारसी संस्कृति का केंद्र बना था तो वो कौन था बताइए। तो आंसर बनेगा आपका राइट आंसर है लाहौर था। कौन था, लाहौर था। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कह रहा है क्या निम्नलिखित में से किसने ढोल की तेज आवाज के साथ एक महिला का अपने पति की चिता के साथ स्वतः को जला लेने के दृश्य को भयानक चित्रण किया है, कौन किया है बताइए। इबन बतूता, बर्नी, बदायूनी या फिर अमीर खुसरो। तो आंसर क्या बनेगा, इबन बतूता ने किया है, करेक्ट आंसर ये बनेगा। अगला बताइएगा, कृष्ण देवराय ने निम्नलिखित में से किसका निर्माण नहीं करवाया था, किसका निर्माण नहीं करवाए थे बताइएगा। इनके शासनकाल में अष्ट दिग्गज रहते थे, आपको पता होगा। तो बताइए यह किसका निर्माण नहीं करवाए थे, तो आंसर क्या बनेगा आपका? Correct answer option D. Meenakshi मंदिर इन्होंने नहीं बनवाया था, नहीं तो विठल स्वामी मंदिर इन्होंने बनवाया था, कृष्णा स्वामी मंदिर बनवाया था और हजारा रामा स्वामी का भी मंदिर इन्होंने बनवाया था। अगला बताइएगा, निकोलस कॉन्टियस जो है वो किसके शासनकाल में आए थे दोस्तों बताइए? कृष्णदेवराय प्रथम या द्वितीय? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। देखिए अगला क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित यूरोपीय यात्रियों में से कौन जो है शहजादा दारा शिकोह का चिकित्सक था? बताइए कौन था? तो आंसर क्या बनेगा आपका बताइए? आंसर बनेगा फ्रांसवा बर्नियर। कौन था? फ्रांसवा बर्नियर, ऑप्शन ए बनेगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट देखिएगा, निम्नलिखित में से किस यूरोपीय ने, निम्नलिखित में से किस यूरोपीय ने भारत में सबसे पहले अपना व्यापार जो है फैलाया और प्रभावित किया था? तो वो कौन किया था बताइए? आंसर बनेगा आपका राइट आंसर डी, पुर्तगालियों ने किया था। राइट आंसर ऑप्शन डी बनेगा पुर्तगाली। नेक्स्ट बताइएगा कि मानव बलि प्रथा का निषेध करने के कारण जो है अंग्रेजों, अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाली जनजाति का नाम आपको बताना है। मानव बलि प्रथा का निषेध करने के कारण जो है अंग्रेजों के विरुद्ध विरोध करने वाली जनजाति का नाम बताना है आपको, क्या नाम था उसका? तो आंसर बनेगा आपका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी। क्या नाम था? खोंड। आंसर ऑप्शन बी बनेगा। बताइएगा सूची वन और टू को हमें सुमिलित करना है। आइए हम लोग सूची वन और टू को देखते हैं, बताइए इसमें। तो सूची एक में दिया है व्यक्ति और सूची दो में दिया है कि जनरल इसके। देखिए श्यामजी कृष्ण वर्मा, यह क्या थे श्यामजी कृष्ण वर्मा बताइए? तो यह इंडियन सोशलिस्ट थे। क्या थे? Indian socialist. Madam Bhikaji Cama, ये क्या थी? द तलवार। और एनी बेसेंट, ये कॉमन व्हील और अरविंद घोष वंदे मातरम के जन्म। तो वैसे देख रहे हैं ना हमारा ये जो ऑप्शन आप देखें, एक का दो, दो का तीन, तीन का चार और एक का चार का एक, ये कौन सी ऑप्शन मैच कर रही है आपको यहाँ पे देख के बताना है, ठीक है। तो चलिए इसमें बताइए कौन सी आपकी मैच कर रही है। तो आप देखोगे कौन सी मैच की है, तो करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन ए मैच कर रहा है ना, दो तीन चार एक। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित आंदोलन में से किस एक के साथ अरुणा आसफ अली का संबंध भूमिगत कार्यकलापों के महिला संगठनकर्ता के रूप में था? तो बताइए किस आंदोलन में? तो आंसर बनेगा क्या करेक्ट बताइए, भारत छोड़ो आंदोलन। करेक्ट आंसर बनेगा भारत छोड़ो आंदोलन। कब हुआ था? तो 1942 में हुआ था भारत छोड़ो आंदोलन। नेक्स्ट देखिए, कह रहा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन जो कब हुआ था? उन्नीस सौ उनतीस में। इतिहास के इतिहास में इसलिए प्रसिद्ध है, क्यों प्रसिद्ध है? देखिए यहाँ पे आपके पास दे रखे हैं ऑप्शन कौन कौन से हैं। तो पहला क्या है, देखिए कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की मांग की एक संकल्पना पारित किया था, बिल्कुल बात सही, पारित किया था। दूसरा देखिए, इस अधिवेशन में उग्रवादियों और उदारवादियों के बीच झगड़े का सुलझावा किया गया था, नहीं ये तो बिल्कुल नहीं हुआ था। इस अधिवेशन में द्विराष्ट्र मांग के सिद्धांत को जो है अस्वीकार करते हुए संकल्प पारित किया गया था, नहीं। तो यानी आंसर क्या बना, सिर्फ हमारा करेक्ट ऑप्शन ए, यानी ऑप्शन सिर्फ हमारा एक बनेगा ए। नेक्स्ट देखिएगा, कह रहा है क्या कि हंटर आयोग की नियुक्ति की गई थी। हंटर आयोग की नियुक्ति कब किया गया था बताइए। तो आंसर क्या बनेगा आपका, correct answer option B. Jallianwala Bagh हत्याकांड जो हुई थी कब, तो 1919 में जो हुई थी, उसके जस्ट बाद, उसके जो है हत्याकांड के बाद जो है ये हंटर आयोग की नियुक्ति किया गया था। तो आंसर बनेगा करेक्ट आंसर ऑप्शन बी। अगला बताइएगा, निम्नलिखित में से उनके संगठन के आधार पर जो है क्रमवार सजाना है हमें। तो आइए हम लोग सजा कर देखते हैं। देखो यहाँ पे पहले क्या है, बॉम्बे एसोसिएशन, फिर है मद्रास महाजन सभा, फिर है इंडियन एसोसिएशन, फिर है इंडियन लीग। तो आप देखोगे यहाँ पे जो बॉम्बे एसोसिएशन हुई थी वो कब हुई थी, बॉम्बे एसोसिएशन और मद्रास महाजन सभा और इंडियन एसोसिएशन और इंडियन लीग। तो आप देखोगे तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपकी बनेगी राइट आंसर ऑप्शन डी। पहला एक बॉम्बे एसोसिएशन होता है, फिर इंडियन लीग, फिर उसके बाद आता है इंडियन एसोसिएशन, उसके बाद लास्ट में होता है महाराष्ट्र महाजन सभा। नेक्स्ट बताना है, भील सेवा मंडल जो 1922 की स्थापना किसने किया था, किसने किया था बताइए। तो आंसर क्या बनेगा, अमृतलाल विठ्ठलदास किए थे। कौन के थे, अमृतलाल विठ्ठलदास के थे। आंसर ये बनेगा। नेक्स्ट बताइएगा, सिख गुरुओं से संबंधित निम्नलिखित कथन पे हमें विचार करना है। देखिए पहला क्या दिया है कि बंदा बहादुर को गुरु तेग बहादुर ने सिखों का सैन्य प्रमुख नियुक्त किया था। क्या ये बात सही है, आपको बताना है इसमें। तो आइए और देखते हैं। खैर लेकिन तेग बहादुर जो थे दोस्तों ये सिखों के आठवें या नौवें गुरु हुए थे। तो ये बंदा बहादुर क्या इनको सैन्य प्रमुख नहीं, ये बिल्कुल गलत होगा। नेक्स्ट देखिए, गुरु अर्जुन देव जो पांचवें गुरु थे, गुरु गुरु रामदास के बाद बने थे क्या, गुरु रामदास के बाद बने थे ये, तो ये बात सही बिल्कुल। गुरु रामदास जो थे ये चौथे थे और गुरु अर्जुन जो थे ये पांचवें थे, जो अमृतसर का स्थापना किए हैं, जो अमृतसर जो गोल्डन टेम्पल का। गुरु अंगद जो दूसरे थे, अंगदेव ने सिखों की उनकी अपनी लिपि गुरुमुखी दी थी। ये बात बिल्कुल सही है, ये जो दूसरे गुरु थे इन्होंने गुरुमुखी लिपि दिया था। तो यानी आंसर क्या बना हमारा, दो और तीन, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी बन गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, नेक्स्ट देखोगे आप क्वेश्चन क्या कर रहा है इसमें कि शिवाजी की भू राजस्व व्यवस्था के संदर्भ में क्या सत्य है आपको बताना है। तो क्या सत्य है देखिए आते हैं हम लोग। कह रहा है कि शिवाजी ने रस्सी के द्वारा माप के स्थान पर काठी एवं मानक छड़ी का प्रयोग का प्रचलन किया था। बात तो सही बोल रहे हैं। नेक्स्ट देखिए, भू राजस्व लगान की दर जो है शुरू में कुल उपज का तैंतीस प्रतिशत थी, जो बाद में बढ़कर चालीस प्रतिशत कर दिया गया था। यह भी बात सही है। शिवाजी ने जमींदारों एवं जमी जागीरदारों का विरोध करते हुए रैयतवारी व्यवस्था को अपनाया था, यह भी बात सही है, यानी करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी होगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन से विषय हैं जिन पर कम से कम आधे राज्य के विधानमंडलों के अनुसमर्थन से ही संवैधानिक संशोधन संभव है? तो देखते हैं कौन कौन है। देखिए, क्या राष्ट्रपति का निर्वाचन, बात सही है। संसद में राज्यों के प्रतिनिधित्व, ये भी सही है। सातवीं अनुसूची में कोई भी अनुसूची, ये भी बात सही है। किसी राज्य की विधान परिषद की समाप्ति नहीं, ये नहीं होगी। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या बन रहा है? तो उत्तर जो आएगा आपका एक, दो और तीन, करेक्ट आंसर ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट बताइएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अग्र अग्रता जो है अधिपत्र के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी अग्रता के सही अवरोही क्रम है, ये बताना आपका कि सही अवरोही क्रम क्या है। तो देखिए सही अवरोही क्रम आप देखोगे तो इसमें करेक्ट आंसर आपका बी बनेगा। क्या पहले उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश, उसके बाद है राज्यसभा के उपाध्यक्ष, उसके बाद है भारत के महान्यायवादी, तब आते हैं सांसद सदस्य। तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन बी करेक्ट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कि भारत में पिछड़ा और अल्पसंख्यक समुदाय कर्मचारी महासंघ जो है B A M C E F की स्थापना कब होती है? इसकी स्थापना कब होती है? तो आंसर बनेगा आपका 1978 में होती है। कब होती है? 1978, ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा कि सांसद का एक जो निर्दलीय सदस्य कितने समय के अंदर किसी राजनीतिक दल का सदस्य बन जाना चाहिए ताकि दल बदल कानून अंतर्गत उसके विरुद्ध कोई कार्रवाई न हो सके? कितने वर्ष के लिए बताइए? संसद के जो निर्दलीय सदस्य ये कितने समय के अंदर किसी राजनीतिक दल के सदस्य बनना जाना चाहिए ताकि दल बदल कानून के अंतर्गत इनके विरुद्ध जो है कार्रवाई न हो सके? तो आंसर क्या बनेगा आपका? करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा, छह माह के अंदर। नेक्स्ट देखिए, कहता है शेतकारी संगठन जो है, शेतकारी संगठन नामक कृषक संगठन किस राज्य की राजनीतिक में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? किस राज्य में बताइए? तो आंसर बनेगा आपका right answer option B Maharashtra. Next question देखें, निम्नलिखित कथनों पे हमें विचार करना है। पहला क्या है, पंजाब का राज्यपाल जो है अपने दायित्व के साथ साथ चंडीगढ़ का प्रशासक भी होता है। दूसरा देखिए, केरल का राज्यपाल अपने दायित्व के साथ साथ लक्षद्वीप के प्रशासक भी होता है। तो बताइए इसमें कौन सा कथन सही है? तो आप देखोगे तो पंजाब के राज्यपाल के दायित्व के साथ चंडीगढ़ का भी प्रशासक, ये बात तो बिल्कुल सही है, बट केरल के राज्यपाल का लक्षद्वीप के प्रशासक नहीं होते हैं ना। तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन सिर्फ एक होगा इसमें।
नेक्स्ट बताइएगा, निम्नलिखित में से किस भाषा को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं किया गया जबकि एक राज्य की राजकीय भाषा है, वो कौन सी भाषा है बताओ? तो करेक्ट आंसर क्या है? वो अंग्रेजी है। आंसर ये बनेगा अंग्रेजी नागालैंड की भाषा है, केरल की है ना, फिर भी इनको नहीं शामिल किया गया। टोटल हमारे संविधान में कितनी भाषाएं हैं? बाईस भाषाएं हैं। नेक्स्ट बताइएगा, पूर्ववर्ती योजना का गठन जो है निम्नलिखित में से किसकी अनुशंसा से हुआ था? किसकी अनुशंसा से हुआ था बताइए? तो आंसर क्या बनेगा आपका? करेक्ट आंसर योजना सलाहकार बोर्ड के द्वारा। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी बनेगा। नेक्स्ट बताइए, कह रहा है कि भारत के शीर्ष न्यायालय की आधिकारिकता के अधीन निम्नलिखित में से क्या नहीं आता है? भारत के शीर्ष न्यायालय के अधि आधिकारिकता के अधीन निम्नलिखित में से क्या नहीं आता है? तो देखिए हम लोग निम्नलिखित क्या है हमारा ऑप्शन, देखिए क्या नहीं आता है बताइए इसमें। आरंभिक आधिकारिकता या अपीलीय आधिकारिकता, कॉलेजिएट आधिकारिकता या एडवाइजरी आधिकारिकता। तो आंसर क्या बनेगा आपका? राइट आंसर ऑप्शन सी बनेगा, कॉलेजिएट आधिकारिकता। नेक्स्ट बताइए, प्रथम लोकसभा की पहली बैठक कब हुई थी? प्रथम जो लोकसभा है उसकी पहली बैठक कब होती है? तो आंसर क्या बनेगा आपका? करेक्ट आंसर बी, तेरह मई उन्नीस सौ बावन को होती है। कब होती है? तेरह मई उन्नीस सौ बावन। निम्नलिखित अनुच्छेद में कौन जो है विभिन्न वर्ग में होता है? कौन विभिन्न वर्ग में आता है? तो आंसर बनेगा आपका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी। कौन है? उन्नीस। उन्नीस में क्या है? स्वतंत्रता दिया है, स्वतंत्रता का अधिकार, बोलने का अधिकार है। अगला देखिए, ऐसी निजी वस्तुएं जो किसी विशेष समुदाय या किसी विशेष वर्ग के लिए आवश्यक एवं महत्वपूर्ण होती है क्या कहलाती है? क्या कहलाती है? मेरिट वस्तुएं कहलाती है। आंसर क्या बनेगा? बी, मेरिट वस्तुएं कहलाती है। नेक्स्ट देखिए, उन्नीस सौ उनचास में भारत सरकार द्वारा नियुक्त राष्ट्रीय आय समिति का अध्यक्ष कौन था? बताइए कौन थे? तो आंसर क्या बनेगा आपका? Correct answer option B, P C Mahalanobis थे। कौन थे? P C Mahalanobis. Next बताइए, भारतीय राज्य भारतीय अर्थव्यवस्था में आर्थिक समृद्धि एवं आर्थिक विकास के प्रभावती जो है प्रभावित करने वाले कारक क्या है? बताइए, प्रभावित करने वाले कारक क्या है? भारतीय अर्थव्यवस्था में आर्थिक जो समृद्धि एवं आर्थिक विकास के प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन है? तो आर्थिक वो है कारक, ऑप्शन बनेगा राइट आंसर डी, सभी है। पूंजी निर्माण, प्राकृतिक संसाधन और तकनीकी उपक्षति। आंसर और राइट आंसर हमारा डी बनेगा। नेक्स्ट देखिए, वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक कौन जारी करता है? यह कौन जारी करता है दोस्तों? तो आंसर बनेगा UNDP. Correct answer option B होगा यहाँ पे। सूर्यास्त का नियम किस राजस्व प्रणाली में लागू है? बताइए, सूर्यास्त का नियम जो है किस राजस्व प्रणाली में लागू है? तो आंसर क्या बताइएगा आप? अस्थायी बंदोबस्त प्रणाली। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा, अस्थायी बंदोबस्त प्रणाली। किस पंचवर्षीय योजना में वृद्धि दर नकारात्मक रही है? किस पंचवर्षीय योजना में जो है वृद्धि दर नकारात्मक रही यानी निगेटिव रही है?
तो आंसर क्या बनेगा? राइट आंसर ऑप्शन बी, तीसरी पंचवर्षीय जिसे हम लोग अवकाश योजना भी कहते हैं, 1966 से 69 तक चली थी। अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व वन दिवस कब मनाया जाता है? विश्व वन दिवस कब मनाते हैं? तो आंसर बनेगा राइट आंसर ऑप्शन ए, 21 मार्च को मनाते हैं। राइट आंसर ऑप्शन ए बनेगा। निजी क्षेत्रों में उद्योगों की स्थापना के लिए सरकार ने किस औद्योगिक नीति के तहत जो है लाइसेंस लेना आवश्यक बना दिया है? बताइए कौन सा औद्योगिक नीति थी? तो आंसर बनेगा राइट आंसर ऑप्शन बी, औद्योगिक नीति 1956, 1956। राइट आंसर बी बनेगा। देखिए, भारत में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन कब प्रभावी हुआ? बताइए कब प्रभावी हुआ राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन? तो आंसर बनेगा ए, 2007 से 8 में प्रभावी हुआ। आंसर ए बनेगा। पूर्व मध्यकाल में सोन नदी की घाटी के क्षेत्र में जनजातीय राज्य का उत्थान हुआ था। पूर्व मध्यकाल में सोन नदी की घाटी के क्षेत्र में किस जनजातीय राज्य का उत्थान हुआ था? यह हुआ था खरवार का। आंसर ये बनेगा खरवार। पटना के पहले अंग्रेज मजिस्ट्रेट कौन थे? पटना के पहले अंग्रेज मजिस्ट्रेट कौन थे? तो आंसर बनेगा चार्ल्स फ्रांसिस ग्रांट थे। कौन थे? चार्ल्स फ्रांसिस ग्रांट थे। आंसर ऑप्शन बी बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, निम्नलिखित में से कौन चंपारण आंदोलन से संबंधित है? कौन है बताइए? तो आंसर क्या बनेगा आपका? करेक्ट आंसर ऑप्शन सी बनेगा, बाबू शिवनंदन राय। आंसर सी बनेगा, बाबू शिवनंदन राय चंपारण आंदोलन से संबंधित है। भूगोल भूतल का अध्ययन किसने कहा था? भूगोल जो है भूतल का अध्ययन है, यह किसने कहा था? तो आंसर क्या बनेगा? कांट बोले थे। करेक्ट आंसर ऑप्शन बी। मंगल ग्रह जो है अपने अक्ष पर एक चक्कर लगभग कितने समय में पूरा करता है? बताइए, एक चक्कर जो है वो कितने समय में पूरा कर लेता है? तो आंसर बनेगा आपका राइट आंसर ऑप्शन बी, एक दिनों में पूरा कर लेता है। नेक्स्ट बताइएगा, धरातल से मोह असंबद्धता की गहराई लगभग कितनी है? आपको बताना है मोह असंबद्धता की गहराई कितनी है। तो आंसर बनेगा आपका राइट आंसर ऑप्शन ए, 30 किलोमीटर है। कितना है? 30 किलोमीटर, ऑप्शन ए बन जाएगा। नेक्स्ट देखिए कि उत्तरी गोलार्ध में भू धरातल अधिकतम कितनी है, ये बताना आपको उत्तरी गोलार्ध में। तो आंसर क्या बनेगा बताइएगा? आंसर बनेगा 30 डिग्री से 40 डिग्री नॉर्थ, आंसर ए बनेगा। नेक्स्ट बताइए, संप्रदाय मैदानों का निर्माण नदी की किस अवस्था में होती है? संप्रदाय मैदानों का निर्माण जो है नदी के किस अवस्था में होती है? तो आंसर क्या बनेगा आपका? करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा यहाँ पे।
जीवना जीवनार व्यवस्था, जीवनार व्यवस्था। आंसर ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी जलधारा जो है अटलांटिक महासागर से संबंधित नहीं है? कौन सी है अटलांटिक महासागर से संबंधित नहीं? तो आंसर देखोगे तो आप कैलिफोर्निया धारा, आंसर डी बनेगा, कैलिफोर्निया धारा संबंधित नहीं है। विस्तृत आकार वाले खेतों पर नियंत्रण विधियों से की जाने वाली कृषि क्या कहलाती है? क्या कहलाती है कृषि वो? तो वह कहलाती है विस्तृत कृषि। आंसर सी बनेगा। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जो है बांग्लादेश और म्यांमार के साथ सीमा साझा करता है? कौन सा देश है बताइए? तो आंसर बनेगा आपका हमारा राज्य मिजोरम जो है वह बांग्लादेश और म्यांमार के साथ साझा करता है सीमा। आंसर सी बनेगा। नेक्स्ट बताइएगा, कह रहा है कि सुमेलित हमें करना है सूची वन और टू को। सूची वन में क्या है तो सहायक नदियां हैं और सूची टू में क्या है तो नदियां हैं। देखिए जैसे चंबल है, इसकी सहायक नदी हमें बतानी है, तो इसकी सहायक नदी कौन है बताइएगा। जैसे बेतवा, यह किसकी सहायक नदी है? बेतवा जो है यह किसकी सहायक नदी है? तो बेतवा आप देखोगे तो यह सहायक है यमुना की। बेतवा किसकी है? यमुना की सहायक नदी है। और छिपरा किसकी है बताओ? छिपरा किसकी सहायक नदी है? तो छिपरा देखोगे तो आप चंबल की है। किसकी है? यह चंबल नदी की सहायक नदी है। और वेनगंगा किसकी है बताओ? तो वेनगंगा किसकी है? वेनगंगा है गोदावरी की। वेनगंगा किसकी है? गोदावरी की। तो तवा किसकी है? नर्मदा की। तवा किसकी है? नर्मदा की। तो इसमें आंसर कौन सी बन रही बताओ? तो करेक्ट आंसर आपका right answer option B correct हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। कह रहा है क्या, लुहरी जल विद्युत परियोजना का निर्माण निम्नलिखित में से किस नदी पर किया जा रहा है? किस नदी पे किया जा रहा है बताइएगा। तो आंसर आपका बनेगा correct answer option A, Sutlej नदी पे। राइट आंसर ऑप्शन ए होगा सतलज। बताइए, नीलगिरी पहाड़ियों में पेड़ की सामान्य जाति है। नीलगिरी पहाड़ियों में पेड़ की सामान्य जाति है, वो कौन सी जाति का है बताइए? तो यह सागौन। आंसर क्या बनेगा? राइट आंसर डी सागौन। किस प्रकार की मिट्टी में कार्बनिक पदार्थ की अधिकता जो है होती है? किस प्रकार की मिट्टी में होती है बताइएगा। तो आंसर क्या बनेगा आपका? करेक्ट आंसर ऑप्शन बी, काली मिट्टी में। करेक्ट आंसर ऑप्शन बी बनेगा। निम्नलिखित में से किस राज्य में जो है सिंचाई और बिजली उत्पादन से संबंधित जो है शारदा नहर स्थित है? किस राज्य में है सिंचाई और बिजली उत्पादन के लिए शारदा नहर? आंसर बताइए। करेक्ट आंसर ऑप्शन डी बनेगा, उत्तर प्रदेश में है। बताइए निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से कौन सा जो है भारत में एक लौह अयस्क पेटी नहीं है? बताइए कौन नहीं है? तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? Right answer option C, Haryana Rajasthan पेटी, ऑप्शन सी होगा। अब देखिए अधोलिखित में कौन सा जोड़ा सही है आपको बताना है। इधर जनजाति है, इधर मूल राज्य है। तो आइए हम लोग देखते हैं कौन है जो सही जोड़ा है। तो आप देखोगे इसमें सही जोड़ा कौन है।
थारू जो है उत्तराखंड में। ये बिल्कुल आपका सही जोड़ा है, करेक्ट आंसर ऑप्शन ए बन जाएगा। नेक्स्ट देखिए, अधोलिखित में कौन जो है भौतिक वातावरण का तत्व नहीं है? बताइए कौन भौतिक वातावरण का तत्व नहीं है? तो आंसर क्या बनेगा हमारा? राइट आंसर ऑप्शन डी, बस्तियां। राइट आंसर क्या बनेगा? बस्तियां। बताइए, स्थल मंडल में शामिल किए जाते हैं, स्थल मंडल में शामिल किए जाते हैं, बताइए क्या क्या शामिल किए जाते हैं? तो इसमें देखोगे आप तो महाद्वीप और सागरीय नितल को शामिल किया जाता है, यानी ऑप्शन करेक्ट आंसर डी बनेगा, ए और बी दोनों। जैव विविधता दिवस बताना आपको, जैव विविधता दिवस कब मनाते हैं हम लोग, बताइए जैव विविधता दिवस कब मनाते हैं? तो आप देखोगे जैव विविधता दिवस ऑप्शन क्या बन जाएगा आपका? राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। कब? 22 मई को मनाते हैं। देखिए, टुमारो और ज बायोडाइवर्सिटी पुस्तक के लेखक या लेखिका कौन है बताना आपको, कौन है लेखक या लेखिका बताइए। तो आंसर क्या बनेगा? वंदना शिवा। आंसर ए बनेगा वंदना शिवा। संगीत सम्राट तानसेन के गुरु कौन थे? संगीत सम्राट तानसेन के गुरु कौन थे? तो आंसर क्या बनेगा हमारा? Right answer option B Haridas. Right answer option B Haridas. देखिए, सूची वन और दो को हमें सुमेलित करना है नीचे दिए गए कूट का सही प्रयोग करके। पहला है नृत्य और दूसरा है राज्य। तो आइए नृत्य और राज्य को देखते हैं। चलिए, तो इसमें बताना है आपको नृत्य और राज्य। तो देखो यहाँ पे भरतनाट्यम किसका है? तो यह तमिलनाडु का है। कुचिपुड़ी यह आंध्र प्रदेश का है, आपको पता है। कुचिपुड़ी किसका है? आंध्र प्रदेश का। सत्रिया कहाँ का है? सत्रिया बताइएगा। सत्रिया असम का है। सत्रिया कहाँ का है? असम का। तो कथक कहाँ का है? कथक जो है आपका उत्तर प्रदेश का है। तो आंसर कौन मैच कर रहा है बताओ? तो करेक्ट आंसर देखोगे तो right answer option A match कर रहा है। नेक्स्ट बताइए, निम्नलिखित में से कौन ओडिशा नृत्य शैली के नृत्यांगना नहीं है? आपको बताना है। ओडिशी जो है नृत्य शैली की नृत्यांगना नहीं है, वो कौन नहीं है बताओ? तो करेक्ट आंसर बनेगा Yamini Krishnamurthy. Correct answer option D Yamini Krishnamurthy. काला चांद नामक चित्र का चित्रांकन किया है, किनके द्वारा किया गया है? यह किया गया है सतीश गुजराल के द्वारा। आंसर डी बनेगा सतीश गुजराल। किसी की, किसी कीबोर्ड पर जो है एंटर जो की होता है उसका और दूसरा नाम क्या होता है आपको बताना है। तो और दूसरा नाम उसका होता है, क्या नाम होता है? एक्सिक्यूटिव, एक्सिक्यूट होता है। आंसर डी बनेगा यहाँ पे। नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटर के सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन असमान को चुनना है हमें बताना है। निम्नलिखित में से कौन असमान है तो बताइएगा इसमें सबसे अलग कौन है। तो आप देखोगे इसमें सबसे अलग जो है आपका राइट आंसर ऑप्शन सी आएगा, output unit, right answer option C बोलेगा। इनमें से कौन सा जो है कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है आपको बताना है, कौन हार्डवेयर नहीं है। तो आंसर क्या बनेगा?
Right answer option D. Excel जो है ये आपका हार्डवेयर नहीं है, एक्सेल एक क्या है, ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस पशु को भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में स्थान नहीं मिला है? तो वो कौन सा पशु है बताइए। करेक्ट आंसर बनेगा आपका ऑप्शन बी, ऊंट को नहीं मिला है। राइट आंसर ऑप्शन बी, ऊंट को। ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो आंसर बनेगा आपका राइट आंसर ऑप्शन बी, संगीत के क्षेत्र में ग्रैमी पुरस्कार दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, C D B T, C T B T का पूरा नाम बताना है, यानी फुल फॉर्म इसका क्या है सी टी बी टी का। तो आंसर बनेगा आपका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी बनेगा, कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट बैन ट्रेजरी होगा। आंसर क्या बनेगा? राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। भारतीय स्काइंग और पर्वतारोहण संस्थान जो है कहाँ पर स्थित है? कहाँ पर स्थित है? तो आंसर बनेगा गुलमर्ग। कहाँ पे है? गुलमर्ग में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा निम्नलिखित में से किस खेल में गेंद का इस्तेमाल जो है किया जाता है? गेंद का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, किस को, कौन सा खेल बताइए इसमें ऑप्शन में। तो आंसर बताओगे आप, फुटबॉल में तो किया जाता है, क्रिकेट में, टेनिस में भी, बट बैडमिंटन में नहीं, है ना। तो करेक्ट आंसर हमारा राइट आंसर सी बनेगा। किस महिला टेनिस खिलाड़ी ने ग्रैंड स्लैम की उपाधि सबसे अधिक बार जीती है? तो वो कौन है बताओ। तो करेक्ट आंसर बनेगा सेरेना विलियम्स। आंसर ए बनेगा, सेरेना विलियम्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पे क्या कि रणजी ट्रॉफी प्रतियोगिता जो है शुरू कब होती है? रणजी ट्रॉफी तो पहले ये जानना होगा कि किस खेल में दिया जाता है। तो रणजी ट्रॉफी ये क्रिकेट से संबंधित है और ये शुरू कब होता है तो बताइए इसमें करेक्ट आंसर आपका बनेगा राइट आंसर सी, 1933 में। अर्जुन पुरस्कार के अंतर्गत प्रत्येक पुरस्कार विजेता को कितनी धनराशि दी जाती है? अर्जुन पुरस्कार विजेता तो कितनी दी जाती है? 15 लाख रुपए दी जाती है। आंसर क्या बनेगा? राइट आंसर डी, 15 लाख रुपए। टी पुट और कैडी, टी पुट कैडी आदि शब्दावली जो है कि यह किस खेल से संबंधित है आपको बताना है। किस खेल से संबंधित है? तो आप देखोगे ये सब गोल्फ से संबंधित है। आंसर क्या बनेगा? Right answer A. Bharat का प्राचीनतम फुटबॉल टूर्नामेंट कौन है बताइए। तो आंसर बनेगा आपका Durand cup. Right answer option C बनेगा डूरंड कप। निम्नलिखित में से किसे शैल्यकृत स्थापत्य का आश्चर्य माना जाता है? निम्नलिखित में से किसे शैल्यकृत स्थापत्य का जो है आश्चर्य माना जाता है? तो किसे माना जाता है? आंसर देखोगे कैलाश मंदिर, जो कहाँ पे? एलोरा। आंसर करेक्ट सी बनेगा, कैलाश मंदिर एलोरा में। कैपिटल जी की खोज किसके द्वारा किया गया था? कैपिटल जी का जो है खोज ये किनके द्वारा किया गया था? तो करेक्ट आंसर बनेगा हेनरी कैवेंडिश के द्वारा। आंसर सी बनेगा हेनरी कैवेंडिश। किसी दिए गए द्रव के पृष्ठ से वाष्पीकरण कब अधिक तेजी से होता है? कब होता है अधिक तेजी से बताइए। तो आंसर देखोगे आप, तो जब तापमान जो है ऊंच हो और द्रव के पृष्ठीय क्षेत्रफल जो है बहुत हो तब। तो करेक्ट आंसर हमारा राइट आंसर ए बन जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा है ध्वनि तरंग, ध्वनि तरंगों के दो क्रमागत जो संपीड़नों के बीच की दूरी क्या कहते हैं उसे? तो उसे क्या कहते हैं हम लोग? उसे कहते हैं तरंग दैर्घ्य। क्या कहते हैं उसे? तरंग दैर्घ्य। आंसर सी बनेगा। जल, कांच एवं हीरे में प्रकाश की चाल निम्नलिखित क्रम में होती है। कौन सी वह क्रम है बताओ? तो यह है पहले जल, फिर कांच, फिर हीरा। तो करेक्ट आंसर हमारा राइट आंसर बी बनेगा। देखिए, जब कांच की छड़ को रेशम से रगड़ा जाता है तो वो छड़ क्या देता है? ऋणावेशित या धनावेशित या उदासीन या पहले ऋणावेशित या फिर धनावेशित। तो आंसर क्या बनेगा आपका? वो धनावेशित हो जाता है। आंसर राइट आंसर बी बनेगा, धनावेशित। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में बल रेखाएं होनी चाहिए। एक समान जो चुंबकीय क्षेत्र में बल रेखाएं कैसी होनी चाहिए बताइए? तो आंसर देखोगे आप तो एक दूसरे के समानांतर होनी चाहिए। आंसर सी बनेगा। अगला देखिए, कुलिज नलिका का प्रयोग क्या उत्पन्न करने के लिए किया जाता है? कुलिज जो नलिका है उसको क्या उत्पन्न करने के लिए किया जाता है? तो आंसर देखोगे तो आप करेक्ट आंसर ऑप्शन सी कहोगे। एक्स किरणें, एक्स किरणें का खोज कौन किए थे बताइए? रॉन्टजन किए थे। एक्सरे का खोज कौन किए थे? तो वह किए थे रॉन्टजन। नेक्स्ट देखिए, लाह एक है, क्या है लाह बताओ? तो क्या है यह? लाह जो है आंसर बनेगा आपका प्राकृतिक बहुलक है। राइट आंसर बी बनेगा। निम्नलिखित में से कौन सी गैस जो है प्राकृतिक रूप से फास्फोरस युक्त कार्बन, कार्बनिक पदार्थों के अनिवार्य के जरिए जो है निर्मित होती है? बताओ वो कौन है? तो करेक्ट आंसर बनेगा आपका right answer D, phosphine. Right answer option D होगा फॉस्फीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सुमेलित करना है हमें, सूची वन और दो को सुमेलित करते हैं। तो आइए हम लोग सुमेलित करके देखते हैं कौन करेक्ट हो रहा है यहाँ पे। तो पहले हम लोग ऑप्शन देख लेते हैं क्या क्या ऑप्शन है। देखो हमारे पास ऑप्शन यहाँ पे दे रखे हैं। देखिए ये क्या है? नीला थोथा, नीला थोथा कॉपर सल्फेट, हरा कसीस, हरा कसीस जो है ferrous sulphate, Chile saltpetre sodium nitrate और कैलोमल, तो यह है मर्क्यूरिक क्लोराइड। आपने देखा नीला थोथा क्या है? तो यह कॉपर सल्फेट है। हरा कसीस क्या है? तो फेरस सल्फेट है। चिली साल्ट पीटर क्या है? तो यह सोडियम नाइट्रेट है। और कैलोमल क्या है? तो यह मर्क्यूरिक क्लोराइड है। नेक्स्ट देखिए हम लोग क्वेश्चन, तो वैसे आपका ऑप्शन कौन सी हो जाएगी? तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर आपकी बी हो जाएगी। नेक्स्ट बताइएगा कि आवर्त सारणी में ज्ञात जो रासायनिक तत्वों में से केवल डैश सामान्य वायुमंडलीय परिस्थिति में गैसीय रूप में होते हैं। कितने होते हैं गैसीय रूप में? तो मात्र आपको ग्यारह होते हैं। करेक्ट आंसर बनेगा राइट आंसर सी। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग जो है नोदक या रॉकेटों में ईंधन के रूप में किया जा सकता है? तो आंसर क्या बनेगा आपका? द्रव्य हाइड्रोजन प्लस द्रव्य oxygen. Right answer option D बनेगा। नेक्स्ट देखिए, उत्प्रेरक, उत्प्रेरक के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सही है आपको बताना है। कौन सही है बताओ। तो आप देखोगे इसमें कौन सही है, यह प्रतिक्रिया की दर जो है बढ़ाता है, बात सही है। यह सक्रियता ऊर्जा बढ़ाता है, नहीं। यह सक्रियता ऊर्जा को घटाता है, ये भी बात सही है। यह प्रतिक्रिया में खर्च हो जाता है, नहीं। यानी करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन बी बना, एक और तीन करेक्ट है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जो है एक संक्रमित मादा कौन है? फ्लोबोटोमाइन, फ्लोबोटोमाइन बालू मक्खी जो है के काटने से फैलता है, जिसमें अनियमित ज्वार, वजन घटने तथा प्लीहा और यकृत के आकार में वृद्धि जैसे लक्षण दिखाई देते हैं। तो आंसर क्या बन जाएगा आपका? करेक्ट आंसर ऑप्शन डी बनेगा। आंत की जो है लिस्मैग्निया, लिस्मैनियासिस होती है, आंत का जो है लिस्मैनियासिस, आंसर करेक्ट डी बनेगा। मनुष्य में निम्नलिखित में से कौन सी आंत जो है स्रावित ग्रंथि युग्म के रूप में नहीं पाई जाती है? तो कौन नहीं पाई जाती है? करेक्ट आंसर आपका राइट आंसर ऑप्शन बी बनेगा, पीयूष। ऑप्शन बी करेक्ट होगा, पीयूष। नेक्स्ट बताइए, निम्नलिखित में से कौन सी जंतु जो है अकशेरुकी नहीं होती है? कौन सी जंतु है जिसमें अकशेरुकी नहीं होती है? तो वह है सरीसृपी। करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन डी सरीसृपी। निम्नलिखित में से कौन एक जो है अल्प विकसित अंग है? बताओ कौन है? तो आप देखोगे अपेंडिक्स जो है ये आपका अल्प विकसित अंग है, आंसर बी बनेगा। टर्नर जो संलक्षण वाले क्रोमोसोम का वितरण जो विवरण है वह क्या है बताना है आपका। टर्नर, टर्नर जो है संलक्षण वाले क्रोमोसोम का विवरण क्या है बताओ, क्या विवरण है इसका? तो करेक्ट आंसर देखोगे आप तो आंसर बनेगा चौवालीस ए और प्लस ओ एक्स ओ है, करेक्ट आंसर ये बनेगा। नेक्स्ट बताइए, उपास्थि यानी कार्टिलेज निम्नलिखित में से किसमें नहीं पाया जाता है? किसमें नहीं पाया जाता है? तो आप देखोगे मूत्राशय में नहीं पाया जाता है, करेक्ट आंसर डी बनेगा आपका। सुमेलित नहीं है वो आपको बताना है। जोसेफ लिस्टर कुष्ठ रोग के उपचार नहीं, ये बिल्कुल आपका गलत है, मतलब ये सुमेलित नहीं है, आंसर यही बन जाएगा। तो देखिए जेम्स ई साल्क पोलियो के विरुद्ध टीका खोज किए थे, और ये क्या है एडवर्ड जेनर चेचक के विरुद्ध टीकाकरण, और अलेक्जेंडर फ्लेमिंग पेनिसिलिन की खोज किए थे, है ना। नेक्स्ट आइए, यानी ऑप्शन ए बन गया यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, गेस्टापो क्या था? गेस्टापो क्या था? तो गेस्टापो जो था एक गुप्तचर पुलिस दल थी। क्या थी? गुप्तचर पुलिस बल, आंसर ये बनेगा। धर्म युद्ध का जो है मुख्य कारण क्या था आपको बताना है। धर्म युद्ध का मुख्य कारण क्या था, आंसर बताइएगा। तो पोप की शक्ति को सीमित करना, करेक्ट आंसर ऑप्शन ए बनेगा। तो आशा है दोस्तों वीडियो पसंद आएगा। फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट सेट के साथ, जब तक के लिए धन्यवाद।